अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back again. मैं मोहम्मद वकास हूँ, आपका केमिस्ट्री टीचर, और ये है आपका चैनल MWS Chemistry। आपको याद होगा सेकंड ईयर केमिस्ट्री का chapter number 7 fundamental principles of Organic Chemistry ये हमने स्टार्ट किया था, और प्रीवियस लेक्चर में लेक्चर नंबर 1 में हमने जो चीज़ें एक्सप्लेन की, डिस्कस की, वो थी introduction of Organic Chemistry, modern definition of Organic Chemistry, और लास्ट में हमने देखा था some features of Organic Compounds। आज के इस लेक्चर नंबर 2 में हम एक तो इंपॉर्टेंस ऑफ Organic Chemistry जो कि शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है पेपर में, ये, अ, इसको हम डिस्कस करेंगे। फिर हम जो तीन सोर्सेज आपकी बुक के, अ, बुक में गिवन हैं, अ, Organic Compounds के, वो एक्सप्लेन करेंगे, और वो हैं coal, natural gas and petroleum। तो आइए इसको हम बाकायदा शुरू कर लेते हैं। देखिए, अगर हम इंपॉर्टेंस ऑफ Organic Chemistry की बात करें तो अगर आप अपने इर्द गिर्द ही देखें ना तो बेतहाशा चीज़ें आपको मिलेंगी जो ऑर्गेनिक हैं। लाइक जो हम डाइट यूज़ करते हैं, अपनी फूड खुराक, वो मोस्टली हमारी ऑर्गेनिक है, ठीक है जी। हमारे अंदर जो केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं वो सारे ऑर्गेनिक हैं, ऑलराइट। अब हम इंडस्ट्रीज़ की अगर बात कर लें तो लाइक अगर आप फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की यहाँ पे बात करें, one of the big industry in the world, fertilizer industry, तो मैं आगे इंडस्ट्री नहीं लिखता, फर्टिलाइज़र जो है, इसके बाद लेदर इंडस्ट्री जो है, लेदर जो है, अब लेदर जो है ये आपको पता है प्रोटीन होती है, चमड़ा जिसको हम कहते हैं, स्किन ऑफ एनिमल से ये बनती है, तो ये भी ऑर्गेनिक है। इसी तरह जो मेडिसिन हैं, अब जो मेडिसिन है यानी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज़, ये सारी ऑर्गेनिक हैं, ऑलराइट। मतलब हम जितनी भी दवाइयाँ एलोपैथिक यूज़ करते हैं टैबलेट्स की फॉर्म में या इंजेक्शन वगैरह या जो भी ऑरली या इंजेक्ट करने के तरीके से, या ऊपर हम मरहम वगैरह लगाते हैं, तो वो सारी जो मेडिसिन होती हैं एलोपैथी, एलोपैथिक में वो ऑर्गेनिक होती हैं। अच्छा, आ, इसके बाद अगर हम आगे बात करें, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, लाइक पेंट्स की इंडस्ट्री जो है, paints and dyes, and dyes. अब ये जो इंडस्ट्री है पेंट और डाई की, ये भी Organic Compounds पे बेस करती है। और आगे थोड़ा सा आ जाएं तो हमारे पास जो पेपर इंडस्ट्री है, अब देखो पेपर बनाने में ना, पेपर इंडस्ट्री जो रॉ मटेरियल यूज़ होता है पेपर बनाने के लिए, जो वुडी और non woody raw material use होते हैं मोस्टली वो ऑर्गेनिक होते हैं, ठीक है। वार्निशेस, अब ये क्या बला होती है सर? हाँ, ये जो हम आ, आ, करते हैं ना, क्या नाम है उनका, फर्नीचर्स वगैरह पे, है ना, लकड़ी वगैरह पे, तो वो वार्निश होती है, ठीक हो गया। आ, मुझे उम्मीद है कि ये बातें आपको समझ आ रही। सिंपल सिंपल चीज़ें लाइक ये इंडस्ट्रियाँ आप नॉर्मली, और जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे वो है सिंथेटिक पॉलीमर्स, यानी प्लास्टिक, सिंथेटिक पॉलीमर्स। अब अगर आप अपने इर्द गिर्द देखें, प्लास्टिक के बैग्स हम यूज़ करते हैं, शॉपर जिनको हम कहते हैं, है ना, तो उसके अलावा हमारे पास और मुख्तलिफ चीज़ें हैं प्लास्टिक की बनी हुई, लाइक टायर्स हैं, ट्यूब्स हैं जो व्हीकल्स में यूज़ होती हैं, आ, वो सिंथेटिक रबर्स होती हैं। तो ये सारी जो हमारे पास सिंथेटिकली प्रोड्यूस्ड चीज़ें हैं, ये हमारे पास प्लास्टिक वगैरह की, ये सारी ऑर्गेनिक होती हैं। तो ये, इसके अलावा अगर हम अपने क्लॉथ्स की बात करें, कपड़ों की, है ना, तो क्लॉथ्स चूँकि सेलुलोज से बने होते हैं और सेलुलोज कार्बोहाइड्रेट होते हैं, तो ये भी क्या हुए फिर यस, ऑर्गेनिक वे। हमारी जो डाइट है, है ना, या, अ, हमारी जो फूड है, डाइट, उसमें, अ, जो मेजर कंपोनेंट्स हैं वो क्या हैं? कार्बोहाइड्रेट्स हैं, जैसे हम, अ, रोटी वगैरह खाते हैं, है ना, वो कार्बोहाइड्रेट। प्रोटीन्स हैं, गोश्त वगैरह जो हम यूज़ करते हैं या दालें वगैरह, सीरियल्स वगैरह, अ, प्रोटीन्स हैं। इसके अलावा लिपिड्स हैं, जैसे घी वगैरह हम खाते हैं, इस तरह की चीज़ें, ठीक है, विटामिन्स वगैरह। तो ये सारी जो हमारी डाइट की चीज़ें हैं ये भी ऑर्गेनिक होती हैं। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Organic Chemistry कितनी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो अब हम आगे सोर्सेज की बात कर लेते हैं। यहाँ तक तो इंपॉर्टेंस और इसको आपने शॉर्ट क्वेश्चन ही के तौर पे याद रखना है। तो अब हम आ जाते हैं sources of, sources of Organic Compounds। ये भी बड़ा, अ, मज़े का टॉपिक है। इसमें, अ, नॉर्मली तो शॉर्ट क्वेश्चन ही बनते हैं, ये लॉन्ग नहीं है। तो जहाँ जहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है वो मैं आपको बताता जाऊँगा, और अगर साथ कोई डेफिनेशन होगी वो भी मैं लिखता जाऊँगा, आप उसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो हमारे पास तीन मेजर सोर्सेज हैं अकॉर्डिंग टू your book. उसमें सबसे पहला है कोल। ए-, एक तो स्टूडेंट इसको कोयल पढ़ते हैं, वो नहीं आपने पढ़ना, this is called coal. अ, इसको प्रोनाउंसिएट करना आप सीख लें, कोल आप इसको पढ़ोगे। नंबर टू हमारे पास है Natural Gas, ये जो हम घरों में यूज़ करते हैं, कोयला हम उसको कहते हैं। Natural Gas जो है, ये मैं कोयला को, कोल को कह रहा हूँ, और Natural Gas ये हम घरों में यूज़ करते हैं आग जलाने के लिए, फ्यूल के लिए, वो होती है। नंबर तीन पे आ जाती है Petroleum, ठीक है। अब, अ, Petroleum जैसे ये जो हम बाइक वगैरह या व्हीकल्स में जो पेट्रोल या डीजल यूज़ करते हैं, या केरोसिन ऑयल वगैरह जहाज़ों में, या वैसे फ्यूल इंजन के तौर, अ, फ्यूल के तौर पे हम यूज़ करते हैं, तो ये सारी चीज़ें Petroleum में आ जाती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ हम स्टार्ट लेंगे सबसे पहले कोल से, कोयला। अब इसकी क्या डेफिनेशन है, अ, ये तो आपको पता है, ये ब्लैकिश सॉलिड रॉकी, अ, मिनरल होता है, ठीक है। मैं इसको लिख देता हूँ, दी सॉलिड ब्लैकिश रॉकी, ये रॉकी नाम नहीं है, रॉक से निकला है, रॉकी मिनरल। वैसे जो नॉर्मली मिनरल्स होते हैं ना, जो हम ज़मीन से हासिल करते हैं, वो इनऑर्गेनिक होते हैं। तो यहाँ पे एक्सेप्शंस हैं, ये coal, Natural Gas और Petroleum को लेके ये ऑर्गेनिक है। अच्छा, कोल जो होता है ना, ये ज़्यादातर ऑर्गेनिक है due to presence of carbon. तो इसमें किच-, कुछ इनऑर्गेनिक कंटेंट भी होते हैं, लाइक सल्फर वगैरह या फास्फोरस वगैरह, वो इसमें थोड़ी बहुत अगर है तो वो हम उसको मानते हैं। अच्छा खैर, uh, the solid blackish rocky mineral extract from earth crust is called coal. ये मैंने ना डेफिनेशन, अ, अकॉर्डिंग, अ, बुक में तो नहीं लिखी हुई, अ, जो, अ, हम इसकी एक्सट्रैक्शन के मेथड को देखेंगे या जैसे ये बनता है और या जो मेरे जहन में चीज़ आ रही थी उसके मुताबिक एक बेटर जो है, एक बेहतरीन जो है वो डेफिनेशन बन सकती है, तो आप इसको ज़रूर नोट कीजिएगा। अब हम देखेंगे ये जो कोल है ये कैसे बना, ठीक है ना, इसके बनने का कोई प्रोसेस तो होगा ना। तो लकड़ी से बनता है, वुड से। एक बात आप सबने याद रखनी, इसका स्टार्ट कहाँ से हो रहा है जी, वुड से।
अच्छा, आपकी बुक में ना लिखा हुआ है, अ, 500 मिलियन ईयर्स अगो। मिलियन ये बहुत लंबा अरसा बनता है, मिलियन ईयर्स अगो। यानी अगर हम बात करें ना डायनासॉर्स की, तो डायनासॉर्स एक्सटिंक्ट हो गए थे, अ, तकरीबन 65 मिलियन ईयर्स अगो, यानी वो कोई बनता है साढ़े छः करोड़ साल। ये बहुत लंबा अरसा है, साढ़े छः करोड़ साल। तो तब वो एक्सटिंक्ट हो गए थे, ख़त्म हो गए थे, ठीक है, जो भी उनका प्रोसेस हम पढ़ते हैं। ये उससे भी पहले की बात है, यानी बहुत ही पुरानी। 500 मिलियन ईयर्स को अगर हम करोड़ों में काउंट करें तो ये 50 करोड़ साल बनते हैं, मैनी, अ, जो है ना लार्ज ईयर्स बनते हैं, 50 करोड़ साल ये। तो ये काफ़ी बड़ा अरसा है। तो वो कहता है जब वो लकड़ी जो थी, वुड थी, जब वो डेड हो जाती है, सर लकड़ी भी डेड होती है, हाँ जी बिल्कुल लकड़ी भी डेड होती है। यानी आप देखा होगा जब दरख्त होता है या पौधा होता है तो वो फल फूल भी रहा होता है, ठीक है, उसके ऊपर फ्रूट भी लग रहा होता है, वो अपने जैसे पौधे भी बनाने की, अ, जो है वो कोशिश करता है, तब तो वो लिविंग में, जिंदा में माना जाता है। लेकिन जब वो कट जाता है या हम उसको काट देते हैं या वो खुद गिर जाता है तो उसको हम डेड वुड कहते हैं। क्लियर है? अब डेड वुड पे क्या होगा, आ, क्या होगा? हाँ, उसके ऊपर बैक्टीरियल डीकम्पोजिशन होगी, बैक्टीरिया अपना उस पर एक्शन करेंगे, बायोलॉजिकल डीकम्पोजिशन हम जिसको कहते हैं, बैक्टीरियल डीकम्पोजिशन होगी उसकी। तो इससे ये हम देख रहे हैं कि कोयला बना कैसे, ठीक है। तो उससे उसकी जो पहली फ्रैक्शन बनती है ना, जो सबसे आप कह लो गंदा कोयला होता है या ऑर्गेनिक मैटर की डीकम्पोजिशन, अ, डीकम्पोजिशन से जो चीज़ बनती है उसको हम पीट कहते हैं। पीट ये आप देख भी सकते हो, और ये नॉर्मली काबिल इस्तेमाल नहीं होती, यानी इसके इतने कोई ख़ास यूजेस नहीं होते। फिर क्या होता है, इस पीट पे ना वेदरिंग होगी, हाई प्रेशर होगा यहाँ पे। हाई प्रेशर सर किस चीज़ का होगा? हाँ, हमने कोई प्रेशर नहीं लगाया, ये तो खुद ब खुद नेचुरली एक प्रोसेस हो रहा है। डस्ट का, डस्ट नहीं बल्कि सॉइल का, मट्टी का प्रेशर लग रहा है, ठीक है। तो, अ, हाई टेम्परेचर भी होगा ऑब्वियसली। हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर की मौजूदगी में ये पीट जो है ये लिग्नाइट में चेंज हो जाएगी। अब ये देख भी सकते हो आप लिग्नाइट। अब ये जो लिग्नाइट है ना, आ, इसको ये यूज़ के, आ, यूज़ होती है, यानी काबिल इस्तेमाल है ये। इसको कहाँ इस्तेमाल करते हैं? हम घरों में यूज़ करते हैं डोमेस्टिक पर्पसेस के लिए, यानी आग जलाने के लिए कोयला जो हम यूज़ करते हैं, या इसको जो बेकिंग ब्रिक्स है भट्टों के, भट्टों के अंदर जो होता है ईंटें बनाने के लिए, वहाँ पे इसको यूज़ किया जाता है, ईंटें पकाने के लिए, कच्ची ईंटों को पक्का बनाने के लिए, ठीक है। तो अच्छा, इसमें जो कार्बन कंटेंट है ना, यानी कार्बन की जो परसेंटेज है वो ऑलमोस्ट होती है अप टू 40%, ठीक है। मुख्तलिफ बुक्स में ये मुख्तलिफ लिखा होता है, लेकिन ये 40 से 60% भी वेरी करती है इसमें कार्बन की जो कंटेंट होती है। ये मैं जो 40 से 60% लिखा है ना, this is carbon content in lignite. अब इसके ऊपर फर्दर वेदरिंग होगी, है ना, यानी फर्दर प्रेशर लगता रहेगा इसके ऊपर। आ, तो ये जो हमारी लिग्नाइट है ना, ये चेंज हो जाएगी फिर बिचुमिनस कोल के अंदर पहले से ज़्यादा रिफाइंड फॉर्म है। और याद रखना इसमें ना तकरीबन 60 से 80% तक जो है वो कार्बन कंटेंट होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी रिफाइंड फॉर्म है। और इसको जो, अ, थर्मल पावर जनरेशन प्लांट्स होते हैं ना, जहां हम, अ, हीट करके, ठीक है, थर्मली हीट करके, अ, बिजली यानी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, वहाँ पे ये यूज़ होती है। और इंडस्ट्रियों में इसको हम, इस कोयले को हम यूज़ करते हैं। और ये आप देख भी सकते हो काफ़ी रिफाइंड फॉर्म है, ठीक है। और सबसे जो मैक्सिमम रिफाइंड फॉर्म है, सबसे बेस्ट जो हमारे पास, अ, परसेंटेज ऑफ कार्बन रखने वाली इसकी फ्रैक्शन है हमारे पास कोयले की, वो होती है एंथ्रासाइट। ये अक्सर पेपर में एमसीक्यूज भी आ जाता है कि सबसे रिफाइंड फॉर्म कौन सी है कोल की, तो बच्चों वो एंथ्रासाइट होती है। और इसमें जो कार्बन कंटेंट है यानी ये वाला, ये, अ, वेरी करता रहता है, ये 80 से लेके 98% तक भी हो सकती है इसमें कार्बन कंटेंट, यानी मैक्सिमम कार्बन हो सकता है। बाद बुक्स में 92 भी लिखा होता है, 93 भी लिखा होता है, हम इसको राउंड ऑफ करके चलो 92 तक कर लेते हैं। तो 80 टू 92% इसमें क्या होती है, यस, कार्बन परसेंटेज होती है। तो ये आपने सारा याद रखना है। अब तो पेपर में ये भी क्वेश्चन होता है कि कोल क्या है और ये बनता कैसे, तो ये आपने सारा लिखना है। Short question, what is coal, ये डेफिनेशन लिखोगे, how it is formed, ये कैसे बना, तो ये आप लिखोगे। I really hope कि ये बातें आपको समझ आएंगी। और इसमें जो एक इंपॉर्टेंट टर्म है वो मैं आपको बताता हूँ, वो यूज होगी यहाँ पे, वो है, हम उसको कहते हैं डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, शॉर्ट क्वेश्चन में आती है, इसको साथ साथ नोट करते रहें, ठीक है। डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल, या हम इसको कहते हैं और कार्बोनाइजेशन। कार्बोनाइज ये हम खुद करते हैं ये काम। अच्छा, ये तो नेचुरली हो रहा था ना, ये जो टर्म अभी मैंने लिखी है डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल, या मैंने क्या बोला इसको, कार्बोनाइजेशन, ये हम खुद करवाते हैं। ये हम किस पर्पस के लिए करवाते हैं, ताकि हम मुख्तलिफ इससे गैसेस या मुख्तलिफ चीज़ें हम इससे हासिल कर सकें। देखो आपके पास है कोल, ये है हमारे पास कोयला, कोल। हमने ना इसको हीट करना है, मैंने देखो इसको जलाना नहीं है, मैंने हीट बोला है। आपने इसको हीट करना है और एब्सेंस ऑफ एयर, एयर में करना है, एब्सेंस ऑफ एयर यानी इतनी कम एयर हो कि 0.01% तक हो, बहुत ही कम इसमें आपको एयर, अ, जो है ना वो रखनी, क्योंकि अगर एयर ज़्यादा होगी तो यहाँ पे इसके कंबसन के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो उसको अवॉइड रखने के लिए हमने in the absence of air इसको करना है हीट। इससे क्या होगा, इससे हमें फर्दर फ्रैक्शंस मिलेंगी, कोक Coal tar plus coal gas. तो जब हम कोयला लेंगे, कोल लेके उसको हीट करेंगे, और ये हीट होता है नॉर्मली, ये टेम्परेचर भी होता है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, 500 से लेके 1000 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान वेरी कर सकता है। यानी जब आप कोयला लेके उसको 500 से 1000 डिग्री सेंटीग्रेड तक हीट करोगे ना, तो उसे फर्दर तीन Fractions बनेंगी, कोक, कोल टार और Coal गैस। इनको भी मैं थोड़ा सा इलेबोरेट कर देता हूँ क्योंकि बुक में तो इनकी एक्सप्लेनेशन नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। तो आइए इसको देख लेते हैं ये क्या चीज़ें हैं। अच्छा, ये जो कोक है ना हमारे पास, कोक ये सॉलिड फॉर्म होती है, आप देख भी लो, ये रॉकी सा सॉलिड है। तो ये तो हो गया हमारे पास यहाँ पे सॉलिड कोक। अच्छा, अब अगर हम बात करें इसके साथ कोल टार की, कोल टार ये विस्कस लिक्विड होता है, ब्लैकिश सा, ये आप देख भी सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो इसको आप कह सकते हो ये विस्कस लिक्विड है। तो देखो ये सारा कुछ हमें कहाँ से हासिल हो रहा है, यस, एक कोयले से, यानी कोल से। और लास्ट में हमारे पास है क्या, Coal गैस। अब एक होती Natural Gas और एक होती Coal गैस। ये वो गैस है जो कोयले से हासिल होती है। ये तीन गैसेस का मिक्सर होती है नॉर्मली। ज़्यादातर इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन होती है, और थोड़ी सी मिकदार इसमें मीथेन की भी होती है, और सम टाइम कार्बन डाइऑक्साइड भी थोड़ी बहुत इसमें होती है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इसमें तीन ये मेजर गैसेस होती हैं Coal गैस में। तो बच्चों अगर पेपर में आपको आ जाए ना डिफाइन डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन, जो कि आता है बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑफ कोल और कार्बोनाइजेशन, तो आप इसको कैसे डिफाइन करोगे? When, when कोल, आपकी बुक में भी लिखा हुआ है, is heated about 500 to 1000 degree centigrade in the absence of air, then coal gas, coal tar and coke is obtained. This is called, this is called, हाँ जी, इसको क्या बोलेंगे हम? यस, कार्बोनाइजेशन और डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ कोल। तो स्टूडेंट्स यहां तक हमने कोल कवर कर लिया। अब हम आते हैं Natural Gas पे, जो कि शॉर्ट सा है, फिर हम Petroleum पे आ जाएंगे। जी स्टूडेंट्स, अब हम second source of Organic compound पे बात करेंगे, जो कि है हमारा Natural Gas. अब ये कैसे बनती है? तो ये, ये भी जो, अ, bacterial decomposition of organic matter होती है ना, उसकी वजह से बनती है। ज़ाहिर बात है जहाँ पे कोयला बन रहा है वहाँ पे Petroleum भी बन रहा होगा और वहाँ पे ये गैस भी बन रही होगी, ठीक है। तो ये सारा कुछ इकट्ठा, अ, बनता है, तो ये भी बैक्टीरियल डीकम्पोजिशन से बनती है। अब ये होती क्या है? ये मिक्सर ऑफ लो हाइड्रोकार्बन्स होती है, ठीक है। Natural Gas, ये मैं आपको यहाँ पे लिख के बता देता हूँ, natural gas is the mixture of, यानी ये एक गैस नहीं होती, ये मिक्सचर ऑफ गैसेस होती है। Natural gas is the mixture of low boiling hydrocarbons, low boiling hydrocarbons, hydrocarbons like, अब वो कौन से होते हैं, मीथेन, ये सबसे ज़्यादा होती है मिक्सर के अंदर, ये सबसे ज़्यादा होती है, इथेन, प्रोपेन एंड ब्यूटेन, क्योंकि पेंटेन जो है, पेंटेन और हेक्सेन फिर ये लिक्विड फॉर्म में आ जाती हैं, ठीक है, एंड, uh, ब्यूटेन। अब ये जो, uh, uh, हमारे पास चार गैसेस हैं ना, methane, ethane, propane and butane, इनका मिक्सर होता है, ये आपस में केमिकली रिएक्ट नहीं की होती, बस ये मिक्स हुई होती हैं, ठीक है। तो ये जो हमारे पास डेफिनेशन है that is totally about natural gas. तो अगर आपको पेपर में आ जाए Natural Gas क्या है तो आप ये लिखोगे। ये बनती कैसे, तो ये भी bacterial, bacterial decomposition of, decomposition of organic, चलो ये मैं इधर पूरा लिख देता हूँ, ऑफ, क्योंकि फिर आपका ना ये होता है कि सर आप पूरी बात नहीं करते, खास तौर पे ये मुझे फर्स्ट ईयर में फेस करना पड़ा इस चीज़ को। आप कहते हैं सर न्यूमेरिकल को आप सॉल्व ही नहीं करते, तो कुछ चीज़ें मैं आपके लिए छोड़ता था कि ताकि आपकी भी प्रैक्टिस हो, लेकिन चलो खैर, bacterial decomposition of organic matter, ठीक है, आ, under earth crust, under earth crust form natural gas. इससे क्या बनती है, यस, Natural Gas बन जाती है। ये इतना पैराग्राफ भी आप लिख दोगे तो काफ़ी होगा। लाइक पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो सुई जो बलोचिस्तान में एक जगह है वहाँ से काफ़ी निकलती है, और दुनिया में अगर बात करें तो ये मुख्तलिफ जगहों से इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है, जियोलॉजिकल सर्वे के बाद। अब हम आते हैं नेक्स्ट Petroleum पे। अब पेट-, ये आप इसको नोट कर लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि इसको मैं इरेज करने लगा हूँ, इस पर हम Petroleum पे आएंगे जी। तो स्टूडेंट्स अब हम लास्ट हमारा सोर्स ऑफ ऑर्गेनिक शुरू करते हैं, Organic Compound, वो है Petroleum. Petroleum अब इसको कैसे डिफाइन करना है? अब ये बेसिकली मिनरल ऑयल होता है। हमारे पास दो तरह के ऑयल होते हैं, एक को हम एडिबल ऑयल कहते हैं, एडिबल ऑयल। अब ये, अ, खुर्दनी तेल होता है जिसको हम खाने के लिए, खाने वाला तेल आप समझ लो, खाने वाला जो तेल होता है जो हम ऑयल यूज़ करते हैं, अ, ये वो होता है, ठीक है। लेकिन जब हम कहते हैं ना Petroleum ऑयल, तो इसका मतलब ये खाने के लिए नहीं होता, ये मिनरल ऑयल होता है। तो मिनरल ऑयल, यहाँ हम Petroleum की डेफिनेशन करने लगे, ये एडिबल ऑयल की हम बात नहीं करें। I hope कि ये बात आपको समझ आई होगी मेरी, है ना। The mineral oil, mineral oil in its Refined form, refined form is called petroleum. Yes, इसका मतलब जो हमें ज़मीन से हासिल होता है ना ब्लैकिश फॉर्म का, वो, अ, Petroleum नहीं होता बेसिकली, ठीक है। अब देखो ये सारी जो है ना हमारे पास इधर जो मैंने चार्ट बना, ये रिफाइंड फॉर्म्स हैं, यानी petroleum gas, petroleum ether, ligroin और naphtha, gasoline, kerosene, gas oil, lubricating oil, paraffin wax, अ, या पैराफिन सिंपली, एसफॉल्ट, ये सारी हमारे पास रिफाइंड फॉर्म है। इन सबको हम Petroleum कहते हैं। ये Petroleum प्रोडक्ट्स हैं, Petroleum कंपोजिशंस हैं, ठीक है। लेकिन, अ, जो हम ज़मीन से एक्सट्रैक्ट करते हैं हम उसको क्रूड ऑयल कहते हैं। तो मैं क्रूड ऑयल की भी यहाँ पे डेफिनेशन लिखूंगा। अब क्रूड ऑयल क्या होता है? द ब्लैकिश, ये अक्सर पेपर में ना दोनों में फ़र्क पूछ लेता है कि what is the difference between petroleum and crude oil, तो आप ये बताओगे the blackish viscous liquid obtained from earth crust, earth crust is called, is called petroleum, uh, crude oil. अब ये बिल्कुल काला स्याह रंग का होता है, ये जैसे मतलब, अ, अ, मुख्तलिफ इंडस्ट्रियाँ इसको ख़रीदती हैं। तो ये हमारे पास क्रूड ऑयल की डेफिनेशन थी। अब देखें, अ, कंपनीज़ क्या करती हैं, लाइक अगर हम पाकिस्तान ही की बात कर लें तो पाकिस्तान में जो लाइक मुख्तलिफ कंपनीज़ हैं, अ, लाइक जैसे पी एस ओ है, हमारे पास शेल है, यहाँ पे हेस्कोल है, मुख्तलिफ कंपनीज़ हैं। ये क्या करती हैं, अ, जो क्रूड ऑयल होता है ना उसको ख़रीद लेती हैं और उसको फिर रिफाइन करती हैं। इनके पास रिफाइनरीज होती हैं, उसको ऑयल रिफाइनरीज कहते हैं। और किस बेस पे करती हैं वो हमें, अ, जानना ज़रूरी है। वो होती है हमारे पास फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, जिस बेस पे जो कंपनीज़ हैं वो Petroleum जो हमारे पास, अ, ये क्रूड ऑयल होता है उसको Petroleum में कैसे कन्वर्ट करती हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। अब ये क्या होती है, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, मैं, मैं इसको पहले डिस्टिलेशन आपको समझा देता हूँ, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन होती क्या है। लाइक अगर आपके पास मैथनॉल है, है ना, और आपके पास वाटर है, ये दोनों मिक्स हो जाते हैं क्योंकि ये दोनों मिसिबल हैं, तो हम चाहते हैं इनको अलग किया जाए, तो हम क्या करेंगे, इसको ना हीट करना शुरू करेंगे। अब हीट से सबसे पहले जो चीज़ बॉयल होगी वो मैथनॉल होगी, क्योंकि उसका लो बॉइलिंग पॉइंट है और वो वेपोराइज फॉर्म में आएगी, और पानी जो है वो जल्दी वेपोराइज फॉर्म में नहीं आएगा। तो यूँ हम जो मैथनॉल होगी, जब हीट करने से दोनों पानी और मैथनॉल के मिक्सर को हीट करेंगे तो मैथनॉल के वेपर पहले बन जाएंगे, तो उसको बाद में हम कंडेंस करके अलग कर लेंगे, पानी अलग हो जाएगा। तो इस बेस पे सेपरेशन करना ये कहलाता है fractional distillation. The, uh, the distillation, the distillation which is carried out, which is carried out Carried out on the basis of different boiling points, different, हाँ, अब इस चीज को समझना बड़ा जरूरी है, boiling points called fractional distillation. ऐसी डिस्टिलेशन, ऐसा अलग करने का अमल जो बॉइलिंग पॉइंट की बेस पे किया जाए, इसको हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कहते हैं। अब देखो, आपकी कंपनी, आपकी तो नहीं खैर, हमारे पास इतनी बड़ी कोई कंपनी नहीं है, जो भी कंपनी होगी वो क्या करेगी, वो क्रूड ऑयल को खरीद लेगी और उस पर क्या करेगी, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। ये जो टॉवर है जो आपको नजर आ रहा है, ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन टॉवर है। अब इस टॉवर में आप चेक करो, जो सबसे ऊपर वाला इसका हिस्सा है, पोर्शन है, वहां पे सबसे पहले जो है वो आपकी फ्रैक्शन जाएगी, वो कंपोजिशन ऑफ Petroleum होगी जिसका लो बॉइलिंग पॉइंट होगा, क्योंकि नीचे जो हमारा नीचे जो पड़ा है ये क्रूड ऑयल है, this is crude oil. अब इसको हम हीट कर रहे हैं, अब हीट करने से क्या हो रहा है, जिस, जिस कंपोजिशन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे लो है वो सबसे पहले बॉयल करेगी, तो वो सबसे ऊपर जो वाला हिस्सा है टावर का वहां पे हमें हासिल हो जाएगी, उसको वहां पे हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। Is that clear? फिर उससे जो ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट वाली होगी, जो सबसे ऊपर वाली है, उससे थोड़ी सी जो नीचे होगी उस, उसका बॉइलिंग पॉइंट ऊपर वाली सबसे, आ, जो Petroleum गैस है उससे थोड़ा कम होगा और ये Petroleum ईथर होगी। अब देखो इसमें क्या होगा, ये नीचे वाले टॉवर में फिर इकट्ठी हो जाएगी और जिसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे हाईएस्ट होगा वो सबसे नीचे रह जाएगी। तो यूं हम डिफरेंट बॉइलिंग पॉइंट्स की बेस पे इस टॉवर के अंदर क्या करेंगे, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करके उनको अलग कर लेंगे। I really hope कि बात आपको समझ आई होगी कि Petroleum किस, किसको कहना है, क्रूड ऑयल किसको कहना है और फ्रेश, अ, फ्रैक्शनल जो डिस्टिलेशन है <laughs> वो क्या होती है। ठीक है, तो अब हम ये, अ, अ, टेबल की तरफ, चार्ट की तरफ आते हैं। अब इसमें देखें जरा, ये जो हमने फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की है ना, उससे हमें ये मुख्तलिफ फ्रैक्शंस हासिल हुई हैं, गिने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। सो we have, अ, नाइन वाली तो हमारे पास रेजिड्यू है ना, यानी जो एंड पे बच जाता है। तो आठ मेन हमारे पास फ्रैक्शंस है यहाँ पे Petroleum से जो हम हासिल करते हैं, यानी एक क्रूड ऑयल से हम इतना कुछ हासिल कर रहे होते हैं। लाइक अगर हम सबसे पहले बात करें इस टेबल को समझने की, आ, इसको रट्टा ही है ये टोटली, लेकिन हम इसको समझ लेते हैं क्या चीज़ है ये। नेम ऑफ फ्रैक्शन हमारे पास क्या है, सबसे पहले Petroleum गैस है, इसको हम Natural Gas भी कह सकते हैं। इसका बॉइलिंग पॉइंट बीस डिग्री से कम होता है। आपको पता है रूम टेम्परेचर हमारे पास पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो ये जो हमारे पास चीज़ होगी ये गैस होगी, it means, इसलिए हम इसको गैस कह रहे हैं क्योंकि इसका बॉइलिंग पॉइंट बिलो। अच्छा, यहाँ पे मैंने C one two C four लिखा है, एक बात याद रखनी, मैं यहाँ पे लिख के आपको बताता हूँ, ये सारे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स हैं। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स हम उनको कहते हैं जिसके अंदर डबल बॉन्ड नहीं होता, ट्रिपल बॉन्ड भी नहीं होता, सारे सिंगल बॉन्ड होते हैं। आपने ना अल्केन्स का मैट्रिक में फॉर्मूला पढ़ा होगा C N H two N plus two, इसको आपने अब याद रखना है बस सिंपली। इसके मुताबिक ही फिर आप यहाँ पे हाइड्रोजन भी लगा सकते हो। लाइक अगर मैं कहूँ ना एक कार्बन, तो यहाँ आप वन पुट करोगे एन की जगह। जब मैं एन की जगह यहाँ वन पुट करूंगा ना, तो यहाँ एन की जगह भी वन आएगा।
तो टू वन ये इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू ही आएगा, फिर टू ऐड करेंगे। तो इसका मतलब इस फॉर्मूले के मुताबिक अगर हम देखें तो एक कार्बन के साथ चार हाइड्रोजन होते हैं, तो इसका मतलब यहाँ सी एच फोर हो सकता है। तो फिर चार के साथ चार को दो से मल्टीप्लाई करोगे आठ, दो ऐड करोगे दस, तो ये होगा हमारे पास सी फोर एच टेन। आप ऐसे भी लिख सकते हो, मुझे उम्मीद है कि ये बात आपको समझ आई होगी। तो एक तो आपने ये रखना है यहाँ, यहाँ पे याद। इसके यूजेस क्या हैं, तो आपको पता है ये एज ए फ्यूल यूज़ होती है, तो इसको मैं एज ए फ्यूल यहाँ पे लिख रहा हूँ। Petroleum ईथर, अब इसका बॉइलिंग पॉइंट जो रेंज है, इसकी बॉइलिंग पॉइंट वो ट्वेंटी से साठ डिग्री सेंटीग्रेड, यानी ये लिक्विड हो सकती है, ठीक है। और जो लोअर ईथर्स हैं, Petroleum ईथर्स, वो गैस भी हो सकते हैं, लेकिन नॉर्मली ये लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। कार्बन की तादाद पाँच से छः हो सकती है, बाकी हाइड्रोजन आप पूरे कर लीजिएगा, मैंने तरीका आपको बता दिया। और ये नॉर्मली सॉल्वेंट के तौर पर यूज़ होती है, ठीक है। इसके बाद है लिग्रोइन और नेफ्था, ये नेक्स्ट फ्रैक्शन है, ये साठ से सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक। ये नॉर्मली वो जो थिनर वगैरह होते हैं ना, स्क्रीन्स वगैरह को साफ करने के लिए, ये नॉर्मली वो चीज़ है। तो इसको भी एज ए रॉ मटेरियल भी यूज़ किया जाता है, ये एज ए रॉ मटेरियल भी यूज़ होती है, और इसको एज ए सॉल्वेंट भी यूज़ किया जाता है। तो ये भी आपने यहाँ पे ऐसे याद रखना है। ऑलराइट, इसके बाद आ जाती है हमारे पास गैसोलीन। हाँ, ये जो है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये बेसिकली हमारे पास क्या होता है, पेट्रोल होती है। हम इसको पेट्रोल भी पढ़ लेते हैं, petrol, this is petrol, gasoline. और इसका बॉइलिंग पॉइंट चेंज वेरी हो सकता है चालीस से लेके दो सौ बीस डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान। और जो सबसे बेस्ट इसमें कार्बन की फ्रैक्शन होती हैं वो छः से आठ होती हैं यूजुअली। वैसे इसमें चेंज भी होता है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा मोस्ट कॉमनली यूज होने वाली फ्रैक्शन है। तो ये आ, फ्यूल के तौर पे यूज़ होती है इन व्हीकल। तो ये व्हीकल, व्हीकल जो हैं उनका व्हीकल्स फ्यूल है ये, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। इसी तरह ये कैरोसिन है। अब कैरोसिन को नॉर्मली मिट्टी का तेल भी कह देते हैं, लेकिन ये कैरोसिन जहाज़ों में भी यूज़ होता है। जो रिफाइंड फॉर्म ऑफ कैरोसिन होती है ना, इसको हम जेट फ्यूल कहते हैं। तो यूँ कह लो ये हमारे पास बर्निंग फ्यूल है, आप इसको ऐसे लिख लो बर्निंग फ्यूल। और इसमें कार्बन की पर्स, जो है वो देख लें आप, तादाद आठ से लेके चौदह तक हो सकती है, ये मैंने एट लिखा है। और ये बॉइलिंग पॉइंट रेंज वन सेवेंटी five से थ्री ट्वेंटी फाइव डिग्री centigrade हो सकती है। अब ये जो गैस ऑयल है इसको हम डीजल भी कहते हैं, डीजल। अब जो बड़ी गाड़ियां हैं यानी हैवी व्हीकल्स होती हैं, ट्रक वगैरह, जिन्होंने लोड खींचना होता है, वो डीजल पे होती हैं। कारें वगैरह जो नॉर्मली या मोटरसाइकिल वगैरह वो तो चलते हैं हमारे गैसोलीन पे यानी पेट्रोल पे। तो ये वाली जो डीजल पे चलने वाली गाड़ियाँ, ये हैवी व्हीकल्स होती हैं, ठीक है, लोडेड व्हीकल्स होती हैं, वो वाली हैं। तो इसमें कार्बन की जो तादाद है वो बारह से अठारह तक हो सकती है, बॉइलिंग पॉइंट अबव यानी ज़्यादा हो सकता है टू सेवेंटी फाइव डिग्री centigrade से, तीन सौ भी हो सकता है, साढ़े तीन सौ भी हो सकता है। तो इसको हम हैवी ट्रैफिक व्हीकल्स में यूज़ करते हैं, हैवी ट्रैफिक व्हीकल्स में यूज़ करते हैं। इसके बाद आ जाता है हमारे पास लुब्रिकेटिंग ऑयल। देखो आप, अगर आपके पास बाइक है या गाड़ी है तो उसमें एक इंजन को, इंजन को हीट से बचाने के लिए और फ्रिक्शन कम करने के लिए हम एक, अ, उसमें, अ, अ, इंजन ऑयल यूज़ करते हैं। तो ये वो होता है लुब्रिकेटिंग ऑयल या ग्रीस वगैरह जो होती है, ग्रीसेस जो, तो देखते हैं, अ, इसमें जो कार्बन की तादाद है वो 18 से ज़्यादा होती है, विस्कस लिक्विड होता है और इसको as a lubricating oil use किया जाता है। लुब्रिकेटिंग ऑयल के तौर पे हम इसको यूज़ करते हैं। तो ये बात आपने याद रखनी है। इसके बाद है नेक्स्ट हमारे पास पैराफिन। पैराफिन वैक्स भी हम इसको कहते हैं, यानी ये मोम, जो मोम की चीज़ें होती हैं, जैसे हमारे पास कैंडल होती है, मोमबत्ती, वो इसी से बनी होती है, ठीक है। तो चूंकि ये सॉलिड है तो यहाँ पे हमने इसका बॉइलिंग पॉइंट नहीं लिखना, बल्कि इसका मेल्टिंग पॉइंट लिखना है, 50 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड के राउंड अबाउट हो सकता है। 23 से 29 इसमें कार्बन हो सकती है। तो जो वैक्स प्रोडक्ट्स होती हैं वो इससे हम बनाते हैं, वैक्स प्रोडक्ट, ठीक है। और लास्ट पे हमारे पास रेजिड्यू असफाल्ट, जिसको हम लुक भी कहते हैं, ये बच जाती है, ये इससे, इसको हम रोड्स वगैरह, रूफ्स वगैरह पे डालते हैं, तो रोड्स ईटीसी, ठीक है। तो स्टूडेंट ये था हमारा आज का lecture number 2 from your second year chemistry chapter number 7 से। और इसमें आज हमने सीखा क्या है? यस, हमने इसमें सीखा, आ, एक तो इंपॉर्टेंस ऑफ Organic Chemistry, वो क्या थी, वो शॉर्ट क्वेश्चन है। फिर हमने coal, उसकी डेफिनेशन और वो कैसे बना, फिर डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ coal, वो ये दोनों चीज़ें coal में इंपॉर्टेंट है। फिर हमने, अ, Natural Gas की एक डेफिनेशन पढ़ी, वो आपने याद कर लेनी, वो शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकती। यहाँ पे petroleum, क्रूड ऑयल और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन को आप याद कीजिएगा। साथ में ये जो गैसोलीन है और ये जो गैस ऑयल है, डीजल, इसको ज़्यादा अच्छे से याद कीजिएगा, ये पेपर में पूछी जा सकती है। I really hope कि ये जो लेक्चर है आपको बिल्कुल क्लियरली समझ आया है। अगर आपको समझ आया इसको लाइक करना मत भूलिएगा और इसको दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें।